हाई फ्रेंज वन कॉर्नर में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मशूर अमेरिकी पत्रिका टाइम्स मैगजिन की सो प्रतिबाशाली लोगों की सूची में एक्टर अयुश्मान खुराना भी शामिल है आयुश्मान इस साल इस लिस्ट में शामिल होने वाले अकेले भारती एक्टर है दीपिका पादकोन ने आयुश्मान की तारीफ में लिखा है जहां अधिकतर पुरुष अभिनेता ताकत और मरदानगी की जिसी पिटीज भूमिकाओं में फसे रहे वहीं आयुश्मान ने ये धारना तोड़ी है आयुश्मान कुराना के लाखों करोडों फैंस उन्हें आज सोशल मीडिया पर डेर सारी पधाईया दे रहे हैं आयुश्मान ने अपने फिल्मी करियर में अलग-अलग भूमिकाओं निभाई और कई किसे पिटे रोल की अगर हम बात करें जो बॉल्यवूड में हम देखते हैं स्टार्डम का वजूद देखते हैं उस वजूद को उन्होंने तोड़ कर अपने लिए एक नया मुकाम हासिल किया अईश्मान का ये सफर इतना असान नहीं था लेकिन उन्होंने रोडी से शुरू हुआ सफर आज बॉल्यवूड के सक्स अभिने दाओं में से एक अपना नाम शामिल किया है अईश्मान की इस कामयाबे पे हम उन्हें सलाम करते हैं आजकल वक्त बहुत है हमारे पास तो अलमारियां खोलने का मौका बहुत दलता है तो अच्छा बहुत बहुत दिनों बाद तुम्हारी अलमारी खोली और मिला तुम्हारी खुश्बू से उस खुश्बू को मैं जानता हूँ तुम से भी बहतर क्योंकि रहती थी वो मेरे साथ तुम्हारे जाने के बाद भी अगली दफ़ा उस खुश्बू को मैं एक बकसे में बंद करके ले जाओंगा अपने साथ और रोज मिलूँगा तुम्हें थोड़ा थोड़ा किसी और का खामियाजा क्यों भर रहा है आदमी आदमी लाचार जग में मर रहा है आदमी भूल देख दूसरों की सीख लेना कुछ सका आज पर उत्पात कैसा कर रहा है आदमी जब छिल जानी है जिन्दगी मौत में तपीन सडकों पर रख जिन्दगी हथेली पर क्यों विचर रहा है आदमी रोज मर्रा की शिकायत से भरा था जिसका कल पूछ लो सुकू से दिन कितने रहा है आदमी हाँ जरा बंधना सा है ये जबरन घर पर बैठना और देखो गयर मुलकों में बस खबर रहा है आदमी जिन्दगी महफूस कर दूँ कहता है ये टोटका अपनों के लिए अपनों से दूर अगर रहा है आदमी हर विपत्ती में एक जुट हुई है जब इन्सानियत हूँ एक जरा सी महमारी से क्यों डर रहा है आदमी हम चुनेंगे जिन्दगी जो स्वस्त हो खुश्चाल हो ये बात और है कि कब अमर रहा है आदमी